से आप सभी लोग welcome back to another video of over smart और मैं हूं आपके साथ Sadique Akhtar. सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप उबंटू या लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं और उसमें आप vi editor या vim editor कुछ भी आप अगर यूज़ कर रहे हैं और उस आपको यूज़ करने के साथ ही साथ कुछ दिक्कतें आ रही है, जैसे आपका Backspace key काम नहीं कर रहा है और आपका arrow keys like up down left and right arrow keys जैसे ही आप प्रेस करते हैं या Backspace प्रेस करते हैं आपका आपको कुछ रैंडम कैरेक्टर्स प्रिंट हो जाते हैं। तो इसका ये जो भी प्रॉब्लम है मैं उसे डिस्कस करूँगा, उसके बाद उसके सॉल्यूशन आपको बताऊँगा। तो चलिए जल्दी से मैं अपने उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम के चल लूँ। तो मैं बता दूँ कि ये जो है सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये मैंने वर्चुअल बॉक्स पे पहले से सब कुछ लोड करके रखा हुआ है और मैं यहाँ पे अपना टर्मिनल सब कुछ खोल के रखा हुआ हूँ। होप आपको सब कुछ क्लियर दिखता होगा। सो चलिए मैं क्या करता हूँ, मैंने यहाँ पे एक एल एस करके मैं दिखा देता हूँ कि मेरे यहाँ पे डेमो डॉट एस एच एक फाइल बना हुआ है। अब मैं इसे क्या चाहता हूँ कि चलो या चलिए मैं आपके लिए एक नया फाइल बना लेता हूँ, कोई दिक्कत थोड़ी है। V I over smart over smart dot S H, ठीक है। हम वी आई यानी हम vi editor में एक नया file over smart dot S H, क्योंकि कुछ भी आप रख सकते हैं डॉट टी एक्स टी या कुछ भी। मैं सेल स्क्रिप्टिंग में काम कर रहा था इसलिए मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। वैसे आप डॉट टी एक्स टी कुछ भी रख सकते हैं। तो मैं इसे एंटर करता हूँ तो आप देख सकते हैं vi editor में मेरा खुल गया। आपका यहाँ तक भी काम सही करता होगा और आपको ये भी मालूम होगा कि आपको आई की प्रेस करने पे एंटर करने का ऑप्शन देता है और उसके बाद आप अपने कुछ भी रैंडम्स आप उसे एंटर कर सकते हैं। पर फ्रेंड्स इसमें जैसे ही आप चाहते हैं कि ओके एक बार मेरा एंटर हो गया, मैं इस पर Backspace करके इसे क्लियर करता हूँ, रैंडम कीज़, और आपका Backspace काम ही नहीं कर रहा। अप डाउन एरो के साथ रैंडम कीज़ प्रेस हो रहे हैं, तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो फ्रेंड्स मैं बता दूं इसे एग्जिट करने का तरीका क्या है। vi editor को आपको एस्केप दबाना है, ई एस सी की दबाना है, उसके साथ आपको कोलन दबाना है, ठीक है, उसके साथ आपको डब्ल्यू क्यू लिखना है और एंटर कर देना है। इससे आप vim editor से या vi editor से बाहर निकल जाएंगे। अभी आप एक पहला चीज़ आपके दिमाग में जो आया होगा, भैया चलो देखता हूँ कि मेरे पास vi editor download है कि नहीं। तो आप क्या करते होंगे, चुपचाप से vi hyphen hyphen v और vim हाइफन v, चलिए मैं ऐसे करके पहले देखता हूँ। vi हाइफन v मैंने यहाँ पे किया तो हाँ चलिए vim और vi एक ही होता है, सॉरी दोस्तों कंफ्यूज नहीं करना चाहूँगा। तो ठीक है, vi editor hyphen v यानी मैंने vi का वर्जन खोला तो यहाँ साफ साफ दिखा रहा है कि आपके में vim editor यानी vi editor install है, उसका वर्जन seven point four point five two है। लेकिन भाई फिर मेरा ये काम क्यों नहीं कर रहा है? तो चलिए मैं यहाँ से निकलता हूँ। इससे निकलने का तरीका है एस्केप दबाना है, कोलन, और आपको लिखना है यहाँ पे क्विट। तो चलिए मैं यहाँ से निकल गया। अब मैं यहाँ पे अपने आ, सुपर यूज़र पे जाता हूँ। आपको ऐसा कुछ नहीं करना है क्योंकि आप पहले से सुपर यूज़र में होंगे, मैं एक सेपरेट यूज़र में था, तो इस प्रोसेस को आप कम्प्लीटली छोड़ दीजिए, ठीक है। तो अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको सिंपली अपना vim editor install करना है। तो कैसे इंस्टॉल करेंगे vim editor? Sudo sudo apt install vim। चलिए मैं एंटर मार देता हूँ। Sudo apt install vim। Sudo का मतलब होता है कि आप सुपर यूज़र यानी रूट यूज़र के तहत आप उसे इंस्टॉल कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर से आप एक बार ऐसे मेरा इंस्टॉल हो गया, लेकिन मैं फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ कमांड क्या था, sudo apt install vim। तो चलिए ठीक है, मेरा इंस्टॉल हो गया है। अभी मैं वापस अपने उस यूज़र पे जाता हूँ क्योंकि मेरा यूज़र वहाँ पे डिफरेंट है।
सो फ्रेंड्स, मैं अपने यूज़र पे आ चुका हूँ। ये ये एक एक्स्ट्रा थिंग्स था क्योंकि मैं यहाँ पे दो यूज़र बना के काम कर रहा हूँ, आपके यहाँ पे सिर्फ एक ही यूज़र होगा जो आपका रूट यूज़र है। तो चलिए मैं यहाँ पे देख लेता हूँ हमारा फाइल अभी तक यहाँ पे है कि नहीं। हाँ, तो हमारा file over smart dot S H file है। वापस हम इसे वी आई एडिटर यानी vim editor से इसे ओपन करने की कोशिश करते हैं और इस बार देखते हैं कि हमारा ये काम कर रहा है कि नहीं। तो चलिए हमारा ये ओपन हो चुका है। इस बार फिर से हम आई की दबाएंगे तो जैसे ही दबाते हैं आप देख सकते हैं नीचे में यहाँ पे इस एरिया माउस कर्सर को दिखेगा, यहाँ पे इंसर्ट दिखाने लगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ इसका मतलब है हमारा vim editor सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। अब हम अपना Backspace दबा के देखते हैं। सो फ्रेंड्स, बिल्कुल काम कर रहा, अप एंड डाउन Arrow भी काम कर रहे हैं बिल्कुल सही से। सो फ्रेंड्स, देखा कितना ही आसान है इसे इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करना। ये आपका प्रॉब्लम बस इसलिए था क्योंकि आपका vim editor install नहीं था। एक बार अपने vim editor को इंस्टॉल कर लीजिए, ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। तो आज के लिए तो इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।